नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आज हमारी स्टोडियो में कौन आए आपको पता है आज हमारे दो मित्राएं हैं आकास और मनोश तिवारी जी नमस्कार तो यह लोग आए हैं बेसिकली हमने जैसा कि पिछले वीडियो में बात किया था मैं गीता पढ़ना चाहते हैं और उसको लेने खुद आये हैं आज हमारी स्टोडियो में यह हमारे मित्र आकास और यह हैं मनोश सर तो मनोश जी आप पहले अगर कुछ कहना चाहें तो बिल्कुल कह सकते हैं तो यह भगवत गीता एक ऐसी पुस्तक है जो आपको जीने की रह द इस मुहिम को जिसमें उन्होंने कुछ चीजे बढ़ाई थी जो हमने फोलो करके आज यहां तक पहुंचे और आज यह भगवत गीता हमारे पास है और मैं तो कहता हूं आप यह वीडियो देख रहे हैं तो आपको भगवत गीता जरूए पढ़नी चाहिए और यह कैसे आप आपको मिल सकती है आप इस वीडियो के डिस्क्रप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां पर जाके वह वीडियो देखिएगा और वहां पर बताएगी चीजों को कीजिए और आप भगवत गीता लीजिए और पढ़िए और अपने आपको आगे बढ़ाईए अगर हम लोग भगवत गीता को अपने जीवन में अगर उनके प्रिंस्पल्स को उतार लेने तो वह सचाई जब अपने आपको पता चल जाती है ना तो अपनी जीवन जीने की जो असान बनाने की बहुत ही जबदस्त किताब है आप सभी लोगों को इस किताब को जरूर सकते यहां जो जा जाब को मिलता है मैनुवल के हिसाब से जब आप उस डिवाइस को यूँज करते हैं तो डिवाइस लंबे समय तक चल पाती है और ज्यादा अच्छे से काम करने के लिए आपको जो मैनुएल है उसी चऱ जो भगवत गीता है आपको आपके लाइफ का आ पुदास रहते हैं कोई मकसद नहीं मिल पा रहा है और लाइब को अगर अच्छे से समझना चाहते हैं अच्छे से जीना चाहते हैं तो यह पुस्तक आपको सिखाती तो उसी तरह से यह समझे कि हमारे जीवन जीने का जो मैनुवल है वह भगवत गीता है कि जिन्दगी को जी किया कुछ यूपी के अंदर के थे कुछ अलखनव के अंदर के थे और कुछ लोग यूपी के भी बाहर के थे जैसे उडिसा के थे और अहमदाबाद गुजरात वगएरा के थे तो उन सब तक भगवत गीता पहुचाई जा चुकी है और फिलहाल अगर आप भी पढ़ना च